हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ पफ पेटी की रेसिपी, जो कि हम बनाएंगे बिना ओवन के, बिना बेक किए कढ़ाई में बनाएंगे और बहुत ही परफेक्ट रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं ये रेसिपी हमें कैसे तैयार करनी है। यहाँ पे हमने लिया है एक बड़ा बर्तन और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक कप मैदा। मैं मेज़रमेंट कटोरी से कर रही हूँ, कटोरी या कप आप किसी से भी मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो एक कटोरी मैंने मैदा लिया है। स्वाद के अनुसार या कह सकते हैं कि आधा चम्मच हमने यहाँ पे लिया है नमक। साथ में हमें यहाँ पे ले लेना है अजवाइन। इसको हमें थोड़ा सा क्रश करके डालना है, इस तरीके से हाथ से क्रश करके डालें। क्रश करने से खुशबू जो है वो बहुत अच्छे से निकल कर आती है। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब हमें यहाँ पे लेना है ऑयल। ऑयल यहाँ पे नहीं लेना है, यहाँ पे लेना है आपको घी। चाहे आप वनस्पति घी लें या फिर आप देसी घी लें, इसमें घी लेना है। तो यहाँ पे मैं आधा कटोरी घी लिया था, जिसमें मैंने थोड़ा सा इसमें से बचा लिया है, यानी कि दो चम्मच घी बचा लिया है, बाकी आधी कटोरी घी इसमें ऐड किया है। इसमें अच्छे से मोयन लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हाथ से बांध कर देखिए, अगर ये अच्छे से बन रहा है मतलब मोयन एकदम परफेक्ट लगा है। अब हम इसको थोड़े थोड़े से पानी की हेल्प से गूंद लेंगे। अच्छा डो बना लेना है, बहुत ज़्यादा टाइट डो नहीं बनाना है, क्योंकि हमने इसमें घी डाला है तो ये अपने आप से ही जब हम ठंडे पानी से गूँथेंगे ना तो ये अपने आप से थोड़ा सख्त होता जाएगा। तो डो हमें थोड़ा सा ही पतला लगाना है, पतला यानी बहुत नरम। चलिए इस तरीके से हमें इसे दस मिनट रखना है और तब तक हम बाकी चीज़ें तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे जो हमने दो चम्मच घी बचाया हुआ था, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ तीन छोटे चम्मच मैदा। इसको हम चिपकाने के लिए काम करेंगे। अभी आगे मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका यूज़ कहाँ होना है। तो तीन छोटे चम्मच मैदा लेकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा घी कम ज़्यादा आपको लग सकता है तो आप थोड़ा और घी डाल लें, या फिर थोड़ा मैदा ज़्यादा लगे तो मैदा ज़्यादा डाल लें। इस तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि ये थोड़ा सा चिपकने लायक हो जाए। ये देखिए इस तरीके से हम फूड में ग्लू यूज़ करते हैं, बस वही बनाना है हमें। चलिए दस मिनट हो गए हैं, अब हम आटा देख लेते हैं अपना। ये देखिए आटा अच्छे से लग चुका है, सेट हो चुका है। अब इसकी हमें लोइयाँ तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे पाँच से छः लोई तैयार कर लिया है। चलिए अब हम इसको बेल लेते हैं। तो बस एक प्लेटफॉर्म पर ले लेते हैं और इसी तरीके से जिस तरीके से हम रोटियाँ बनाते हैं सेम उसी तरीके से हमें यहाँ पे बेलना है। तो बस एक एक लोई इस तरीके से लेते जाना है और बेलते जाना है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप सूखा आटा डस्ट कर सकते हैं, लेकिन इस पर आप ऑयल का यूज़ ना करें। देखिए एक रोटी हमारी तैयार है, परफेक्ट। बिल्कुल इसी तरीके से सारी रोटियां हमें बनाकर तैयार कर लेनी है।
ये देखिए सारी रोटी हमने बनाकर तैयार कर लिया है, बिल्कुल इस तरीके से। कोशिश कीजिए सारी रोटियाँ एक ही साइज़ की हों। अब हमें लेना है जो हमने मैदा और घी को मिलाकर बनाया था ना, एक चम्मच ले लें और इस तरीके से डाल लें और चारों तरफ अच्छे से इसको लगा लें। चाहे हाथ से लगाएं, ब्रश से लगाएं या चम्मच से लगाएं। और फिर इस पर एक रोटी इस तरीके से रख कर दबा दें। बस इसके ऊपर से हम इसी तरीके से घी का जो हमने घोल बनाया था वो लगाते जाना है और सारी रोटियां चिपकाते जाना है। हाथ से थोड़ा सा करेंगे फ्राई, इस तरीके से लगा लेंगे ताकि अच्छे से लग जाए। और बस ये इसके ऊपर सेट करेंगे बिल्कुल अच्छे से। इससे हमारी जो पेटीज़ की परतें हैं ना, बहुत बढ़िया परफेक्टली खुलकर आती हैं। तो बस ये देखिए बढ़िया तैयार है सारी रोटियां, है ना। थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और अच्छे से इसको हम बेल लेंगे। अच्छे से बेल लेना है बिल्कुल इस तरीके से। देखिए मैंने यहाँ पे लंबा बेल लिया है। अब हमें इसको करना है रोल। आप चाहें तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मेहनत लगेगी। लेकिन रोल करके बनाएंगे ना तो आसानी से बन जाएगी, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो बस इस तरीके से हमें टाइट रोल बनाना है। ढीला रोल बनाएंगे तो फिर थोड़ी दिक्कत हो सकती है। हमें इस तरीके से हाथ को टाइट घुमाना है तो ये अच्छा टाइट रोल बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए बिल्कुल इस तरीके से बनाते जाएंगे, बहुत ईज़िली बन जाएगा ये रोल हमारा बनकर हो गया है तैयार। ये देखिए थोड़ा सा इस तरीके से रोल कर लेंगे और अब हम इसको चाकू की हेल्प से काटेंगे, यानी इसकी लोइयां तैयार करेंगे। तो आप पहले चाहें तो एंड्स को निकाल सकते हैं। ये किनारे के कॉर्नर जो है हमने निकाल दिए हैं। और ये देखिए एक से डेढ़ इंच के करीब मैं यहाँ पे लोइयां काट रही हूँ। बहुत ही आसानी से हो जाएंगी। सारी लोइयां हमने काट कर तैयार कर ली है। और आप ये देखिए यहाँ पे लेयर्स, आप देखिए कितनी बढ़िया लेयर्स लग रही है ना। बिल्कुल इसी तरीके की लेयर्स आपकी पफ पेटी में आने वाली हैं। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया लेयर्स निकल कर आई हैं। बिल्कुल सेम इसी तरीके से लेयर्स आपको मिलेंगी जब आप पेटीज़ बनाएंगे, वो भी बिना बेक किए। अब मैं एक लोई ले रही हूँ, फिर से हमें इसको बेल लेना है। अच्छे से एक रोटी बेल लें इस तरीके से, क्योंकि हम पेटीज़ बना रहे हैं तो फिर इसमें हमें आपको पता ही है कि उसका शेप कैसा चाहिए। तो रोटी को हम यहाँ पे इस तरीके से कट कर लेंगे इस तरीके से, ताकि हम पेटीज़ बनाने का शेप हमें मिल जाए। तो बस इस तरीके से चारों तरफ से हटा दिया है हमने। अब बिल्कुल इसी तरीके से पेटीज़ बनाने के लिए हमें यहाँ पे रोटियाँ चाहिए। चौकोर रोटी हमें इस तरीके से ले लेनी है और बीच में हमें रखनी है स्टफिंग। स्टफिंग की वीडियो गाइस मैंने आज नहीं बनाई क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही थी, तो मैं आपको लिंक दे दूंगी, कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी या ऊपर आई बटन पर आप क्लिक करके देख सकते हैं। ये स्टफिंग बनाने की रेसिपी मैंने बहुत सारी वीडियो में ऑलरेडी दे रखी है। तो बस इस तरीके से थोड़ा सा किनारों पर लगाएंगे पानी और अच्छे से चिपका देंगे। इस तरीके से चिपका देना है, काफ़ी अच्छे से चिपकाना है क्योंकि ये तेल में जाएंगे तो थोड़ा खुलने का डर रहता है। बस इस तरीके से अच्छे से चिपका देंगे, बिल्कुल परफेक्ट है ना, एकदम बढ़िया बना हुआ। अभी जब हम इनको फ्राई करेंगे तो आप देखिएगा कितनी बढ़िया बनकर तैयार होती हैं। चलिए यहाँ पे तेल हमने गरम कर लिया है। तेल को ज़्यादा गरम नहीं करना है, मैं आपको दिखाती हूँ। छोटा सा टुकड़ा हमने डाला है, देखिए तेल ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, बिल्कुल इसी तरीके का गर्म चाहिए। यानी कि आप जब इसमें पेटीज़ को डालें ना तो एकदम से उबाल नहीं आना चाहिए। मैं आपको दिखाती हूँ डालकर। ये देखिए, एक पेटीज़ को लेंगे और इस तरीके से तेल में डाल देंगे। देखा, तेल बिल्कुल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, एकदम लो गर्म होना चाहिए। लो फ्लेम पर गर्म करें और इस तरीके का हमें चाहिए कि आप पेटीज़ को डालें तो बस हल्के हल्के से बबल्स उठना स्टार्ट हो, यानी तेल थोड़ा गुनगुने से थोड़ा ज़्यादा गर्म होना चाहिए। तो बस एक एक पेटीज़ को इस तरीके से डाल देंगे और जब ये एक साइड सिक जाएंगी तभी हमें इनको टर्न करना है। थोड़ी देर हमें इनको सिकने देना है। यहाँ पे बस आपको ये ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम जो है वो एकदम लो होनी चाहिए, हाई फ्लेम पर नहीं होनी चाहिए, एकदम लो होनी चाहिए फ्लेम। तो ये देखिए एक साइड थोड़ा थोड़ा सिक गया है, बढ़िया सिक कर तैयार हो रहा है। अभी हम इसको जब एक साइड सिक जाएगा तो हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए इस तरीके से टर्न करते हुए हमें सेकना है, जिससे पफ पेटी हमारी अच्छे से पक जाएगी और लेयर अच्छे से खुलकर आ जाएगी। हाई फ्लेम पर करेंगे तो ये बहुत जल्दी ब्राउन हो जाएंगी और इसकी लेयर्स नहीं बन पाएगी। तो इस तरीके से लो फ्लेम पर करेंगे तो काफ़ी अच्छी लेयर्स खुलकर आती हैं। तो बस इन्हें ऐसे फ्राई होने देते हैं। फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार प्लीज़ लाइक तो कर दो और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लो ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको टाइम से मिलती रहे। मैं इस तरीके की बहुत ही अच्छी, इजी और टेस्टी रेसिपीज़ बनाती रहती हूँ आप लोगों के लिए, तो प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट करें।
ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा एक साइड से सिका हुआ लग रहा है, क्योंकि इसका कलर बहुत जल्दी गोल्डन नहीं आएगा। धीरे धीरे से सेकेंगे तो आराम से इसका कलर अच्छा आ जाएगा और ये पक भी जाएंगी। ये देखिए काफ़ी अच्छा पक कर तैयार हो गया है। मैं आपको दिखाती हूँ। कैमरे में अभी लेयर्स इसकी कैप्चर नहीं हो पा रही हैं, लेकिन अभी मैं आपको पास से दिखाती हूँ, इसकी लेयर्स काफ़ी अच्छी बनकर तैयार हुई हैं। तो बस इस तरीके से निकाल लेंगे और आपको थोड़ा-थोड़ा साइड से लग रहा होगा कितनी अच्छी लेयर्स अभी से आई हुई हैं। ये देखिए परफेक्ट इस तरीके से हम निकाल लेंगे। और ये देखिए पास से मैं आपको दिखा रही हूँ कितनी बढ़िया लेयर्स बनकर तैयार हैं। और यहाँ पे देखिए साइड से आप देखिए, साइड से भी आपको अच्छी लेयर्स दिख रही हैं ना, एकदम परफेक्ट। तो बस बनाइए और एंजॉय कीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.